आपने अब तक यही सुना होगा कि बर्ड फ्लू सिर्फ पक्चियों या फिर जानुरों को ही अपना शिकार बनाती है लेकिन पहली बार बर्ड फ्लू का मामला इंसानों में भी देखने को मिला है दरसल रूस में इंसानों में भी बर्ड फ्लू के वाइरस की पूश्टी हुई है जिसके बाद से स्वास्त विशेशग्यों की चिंता और बढ़ गई है इसकी जानकारी रूस की ओसे विश्व स्वास संगठन यानी डबलू एचो को भी दी गई है न्यूज एजेंसी राइटर्स ने रूस के एक स्वास्त अधिकारी के हवाले से बताया है कि 2020 में रूस के दक्षनी हिस्से में बर्ड फ्लू का कहर देखा गया है यहां के पॉल्टरी प्लांट के साथ करमचारी एवियन इन्फ्लूेंजा वाइरस से संक्रमित मिले है उनका इलाज चल रहा है और इसमें लगातार सुधार भी देखनी को मिल रहा है हाला कि अभी भी बर्ड फ्लू संक्रमितों में हलके लक्षन दिखाई दे रहे है रूस के स्वास्त अधिकारी के मताबिक इन लोगों में से दूसरे लोगों में वाइरस फैलने का कोई संकेत अभी नहीं मिला है सबी संक्रमितों को आईसुलेशन में रखा गया है और इनके संपर्क में आने वाले सभी लोगों को ट्रेस करने की कोशिश जारी है इनसानों में बर्ड फ्लू के ज़्यादतर संक्रमन के मामले संक्रमित जिवित या मृत पॉल्ट्री उतपादों के साथ सीधे संपर्क में आने से जुरे हुए है बर्ड फ्लू जंगली पक्षियों के पलायन से फैलते हैं बतादे कि मानों में बर्ड फ्लू के संक्रमन का पहला मामला साल 1997 में आया था जब हॉंग कॉंग में मुर्गियों से एक श्रक्स में ये वाइरस फैला था हाला कि WHO का दावा है कि बर्ड फ्लू आमतोर पर इंसानों को संक्रमेत या प्रभावित नहीं करता है लेकिन फिर भी आपको और हमें साउधान रहने की जरूरत है